नमश्कार दोस्तों आपके अपनी यूट्यूब चैनल रुद्धान नर्सिंग एक्सप्रेस में एक बार फिर से हार्ट देख स्वागत है आसा करता हूं कि आप सुभी लोग अच्छी होंगे आज का हमारी इंपॉर्टन टॉपिक रहेगा चिकन पॉक्स तो इस बीमारी के तो तो सूच किया रहे हैं चैनल को सब्सक्राब कर लें और सब्सक्राब कर लें साथ में notification bell कर लें ताकि आप सभी कौमारे nursing से लेटी बीडियो को notification सबसे पहले मिल सके क्योंकि यहां आपको authentic notes प्रतान के जाते हैं तो चले topic को सुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे chicken pox तो chicken pox क्या होता है और यह किसके करण होता है तो chicken pox is a very contagious infection caused by the varicella joster virus ठीक है यह देखेगा जो chicken pox disease होती है यह varicella joster virus होता है इसके द्वारा फैलता है और यह कैसी disease होती है contagious contagious का मतलब क्या होता है जो एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलता है राइट चले अगला है it mainly affect it but adults can get it too ठीक है generally यह आपको ज्यादर तर जो है यह भीमारी हमारे जो kids होते जो बच्चे होते उन में देखनों को मिलते है लेगिन साथ साथ में यह adults को भी जो है affect करता राइट चलिए next point है the tell tell sign of chicken pox is a super itchy skin rash with red blisters ठीक है यानि कि इसका अगर हम बात करते है इसके chicken pox के तो primary sign होता है primary cancer जो सबसे सुरुवाती पर जाते हैं ठीक है तो यह आ दखी गए यह primary sign होता है किसी भी chicken pox का clear है चलिए next point है the red itchy skin rash is usually starts on the valley or back and face then it spreads to almost everywhere else on the body including the scalp, mouth, arms, legs and genitals ठीक है लाल खुजली दा जो तुचा होते है उसके जो दाने होते है यह आम तोर पर आपको पेट या पीट पर ठीक है यह चेहरे पर जो है सुवात में आपको देखने को मिलते हैं फिर यहां से जो है यह धीरे धीरे आपकी खोपड़ी ठीक मुह हाथ पैर और जननांगों सही सरीकिस जितनी भी जो और्गंस हैं body parts जो हैं वहां तक पहुंच जाते है राइट चलिए अब हम देखेंगे कि chicken pox का क्या कारण होता है तो जैसे कि मैं नहीं आपको बताया था chicken pox is caused by the जोस्टर वायरस ठीक है यानि की वी जैड़ वी तो कौन से वायरस के दोरह फैलता है आपको याद अखना है वैरी सेला जोस्टर वायरस के दोरह यह डिजीज जो है फैलती है ठीक चलिए नेक्स पॉइंट है after someone has had a chicken pox the virus stays dormant in the nervous system for the rest of their life the virus can reactiv later as a singles which is very painful क्या कहना चाहता है किसी को chicken pox होने के बाद ठीक है यानि कि कोई भी आसा मैंच जिसको chicken pox हुआ हो मलेजिए अगर पचास ऐसे patient हैं जिनके chicken pox हुआ हो तो उन में कुछ ही ऐसे patient होंगे जिन में क्या होता है जो यह वायरस होता है ठीक है wireless ceyk觉 वायरस होता है यह क्या करता है तंत्र का है तंत्र में जो आपका पैदा करते हैं इस इंजलिस क्या होते हैं जिसको हम दाद कहते हैं और यह तो दाद होता है काफी ज़्यादा जो है दर्द भरा होता है राइट चलिए अब हम बात कर लेते हैं symptoms की ठीक है क्या क्या लक्षन देखनों को मिलेंगे तो symptoms appear within 10 to 21 days after you have been in contact with someone who has the virus. The rest often last about five to ten days. Most people recover in about two weeks. ठीक है क्या कह रहा है कि virus से जो periods व्यक्ति होते हैं याद रखिएगा जब यह किसी संक्रिमित व्यक्ति या virus के संपर्ख में आता है तो दस से 21 दिन बाद जो है symptoms आना start हो जाता है याद रही है, इन्क्यूडियोशन पेरा क्या होता है दस से 21 दिन ठीक और जो दाने हैं वो कप तक आपके बने रहते हैं जो कि जो भी symptoms आ रहे हैं जो भी दाने आ रहे हैं ठीक है जो अब बेन गए यहां पर फॉर्मेशन हो गया है ठीक है तो पांस से दस दिन तक जो है यह आपके बने रहेंगे और अधिकांस लोग जो है लगबद दो सप्ता के अंदर जो है यह ठीक भी हो जाते हैं राइट चली अब हम देखेंगे क्या के इन जो है सिंटम्स देखने को मिलते हैं तो सबसे पहला है हमारा है फीवर व्यक्ति को जो है काफी ज्यादा हाई टंप्रेचर में बुखार आता है उसको ठीक अगला हमारा हैड़क सिर्दर दोता है टाइडनेस ठीक है ठकावट सी महसूस होती है ठीक है लॉस ऑफ एपिटेट जिसको हम एनॉरेक्सिया भी कहते हैं भूखना लगना या बोजन से गहना राइट चली अब हम बात करते हैं फेजेस की तो कौन-कौन से तीन चरण पाए नहीं थे उनमें क्या होता है यह और उभर जाते हैं इनको हम क्या कहते हैं पैप्यूल्स कहते हैं कुछ दिन बाद क्या होता है कि यह जो पैप्यूल्स होते हैं वो तूट जाते है या फूट जाते है राइट चाली अगला क्या है ए वेसाइकल टाइप ऑफ विस्टर लक्तेंगे ूर्चल कहते हैं यह क्या होता है एक दिन में बनते हैं और फूट कर जो यह जिस आज जाता और ज के अंदर जो लिकवड भरा होता है जो क्या होता है रिंख आउट हो जाता बाहर रचनल लगता है नेक्स्ट के हमारा crusts and scabs which over the broken blisters and take a few more days to heal अब क्या हुआ है मैंने आप दो क्या बता है कि जो blister था जो वैसाइकल था वो क्या होगा हमारा food के बाद में क्या बनेगा उस पर जो है crust और scabs का formation होगा यानि की पपड़ी का formation होता है ठीक है पपड़ी का कि हम लोग risk factor की यह जो कि कौन कौन से ऐसे कारक है ठीक है तो सबसे पहला हमारा children और adults who have never been vaccinated against the varicella joster virus यानि कि कहने के मतलब क्या है यहां तो कोई भी हमारे बच्चे या कोई वैस्क जिन्होंने अभी तक जो है इसकी vaccine नहीं लगाई है तो ऐसे वेक्तियों में ज्यादा खत्रा रहता है चिकन बॉक्स होने का राइट चलिए अगला क्या है pregnant woman and newborn baby ठीक है कोई भी जो गर्वस्त मा है और उसको उसके द्वारा होने वाले सिशू में यह जो disease है वो हो सकती है ठीक है अगला क्या है people with weak immunity जिनकी immunity ठीक है काम होती है weak immunity पावर जो है काम होती है कम जोर होती है ठीक है तो ऐसे वेक्तियों में जो है यह बिमारी होने की chances ज्यादा रहते हैं अगला point है थोज होने की समय अबना रहती है राइट चलिए those who have had a organ transplant ऐसा कोई भी वेक्ति जिनका organ का प्रत्यार open हुआ और transplant हुआ हो तो ऐसे वेक्तियों में भी जो है आपको chicken box देखना को मिलेगा ठीक है चलिए अगला point हमारा क्या है people who are suffering from severe asthma यानि कि ऐसे वेक्तियों को भी जो है chicken box हो ज चाहिए या एट सिग्रसित हैं पीडित हैं तो ऐसे वेक्तियों में भी जो है आपको chicken box देखने को मिलेगा रइट चलिए बात कर लेते हैं हम लोग complications की क्या क्या जेक्टिल ताइज देखने को मिलेगी तो सबसे पहला हमारा dehydration सेरे में जो है पाने की कमी हो जाती है ठीक है इशू में राइट चलिए नेक्स्ट क्या है formation of blood clots everywhere जगे जगे पर जो है आपके blood clot देखने को मिलेगा जिसको हम खोन के ठक के कहते हैं राइट चलिए अगला क्या है swelling of the brain called incephalitis ठीक है यानि कि आपको incephalitis भी देखने को मिलेगे incephalitis का मितलब क्या होता है जब हमारे brain में सूजन आ जाती है clear है चलिए अगला क्या है pneumonia ठीक है spondylitis spondylitis क्या होता है जब आपकी rate की हड़ी में सूजन आ जाती है तो उस condition को हम spondylitis कहते हैं right next क्या हमारा raise syndrome ठीक है इसमें क्या होता है brain और आपके जो liver होते हैं उसमें सूजन आ जाती है चलिए बात कर लेते हैं हम लोग diagnosis की कैसे जो हम लोग बीमारी को confirmation देते हैं कि यहां किसी व्यक्ति को जो है chicken box है तो सबसे पहला हमारा जो basic रहता है वो हमारा history collection रहेगा ठीक है next के हमारा physical examination के दौरा हम confirmation देते हैं अगला है हमारा blood test के दौरा next हमारा tissue biopsy ठीक है तो tissue biopsy भी क्या होता है जो भी lab में उसका examination करते हैं ठीक और इस परकार हम confirmation देते हैं कि व्यक्ति को जो है chicken box है की नहीं है चलिए बात कर लेते हैं treatment की कैसे हम उसका उपचार करेंगे कैसे इसको हम सही करेंगे तो सबसे पहला हमारा point है use acetaminophen जिसको हम talenol भी कहते हैं यानिकि talenol क्या हो जागा उसका brand name ह हो जागा जबकि generic name क्या होगा acetaminophen होगा राइक तो यह हम पैसेंट को देंगे क्यों देते हैं जब पैसेंट को pain और fever हो रहा हो तो उसको relief देने के लिए राइट अगला है don't scratch that is ठीक पैसेंट को जहां खुजली हो रही होती है उसको हम कहेंगे कि वह उसको खुजलाए न calm your skin ठीक है अगर आपके skill में जो है काफी जादा खुजली हो रही है या जलन हो रही है तो उस condition क्या करेंगे एक ठंडी जो है पानी से बीगे हुई टॉबल को उसके उपर हम लोग रग देंगे ठीक है तो ऐससे में क्या है पैसेंट को जो है खुजली से आराम मिल जाते है ठीक है अगला पॉइंट क्या है stay hydrated ठीक है जादा से जाना पानी पी है ठीक है चले अब हम देखेंगे how to live with percent of chicken pox मान लेजे कोई आपके परिवार में कोई chicken pox से गिसे देख वेक्ती है ठीक तो आप जो है उसके साथ कैसे रहेंगे यह तो है ने कि आप उसको बहार निकाल of spreading the virus to others especially those who have not had chicken pox before or who are not vaccinated ठीक है isolation के मतले क्यों होता है अलग करना ठीक यदि संबभ हो तो chicken pox के जो रोगी होते है अलग कमरे में रखें ठीक इससे क्या होगा कि जो वाइरस होगा वो उसी कमरे तक सीमित रहेगा दूसी जगे नहीं फैलेगा जब दूसी जगे नहीं फैल जाते हैं जिनों ने अभी तक जो या तो जिनको chicken pox नहीं हुआ हो या उन्होंने कभी इसका ठीका ही ना लिया हो राइट चलिए अगला हमारा पॉइंट है हाईजीन हाईजीन से मतलब क्या होता है साफसफाई स्वक्षता ठीक तो frequent head washing is essential everyone in the household should wash their hands truly with soap and water especially after coming into contact with a patient or any other surfaces they have touched ठीक है क्या कह रहा है कि बार बार हम लोगों को हाथ दोना चाहिए घर में हर किसी को अपनी हाथ साबून और पानी से अच्छी तरह से दोना चाहिए खास तौस से मरेज की संपर्क में आने के बाद या किसी वस्तु को च्छोने के बाद में चलिए अगला हमारा personals item personal items है मत others to prevent cross contamination ठीक यानि की व्यक्ति वस्तु है यानि कोई पैसेंट है हमारा कोई स्मॉल पॉक्स से व्यक्ति है और उसको जो भी परसनल आइटम्स है ठीक जैसे टॉबल्स हो गई है ठीक तॉलिया हो गई है बैट स ₹चीट है वर्टन है या प्रसाधन सामगरी है तो उसको हमें क्या Ooh शी आछी करेंगे तो क्या होगा इससे जो एक तो याद दखेगा ऐसी कंडिशन में किसी परसनील आइटम्स को हमें शीर भी नहीं करना है उन बिल्कुल भी नहीं छूना है और ना किसी को छूने देना है राइट नेक्स्ट हमारा medication follows the doctor's advice regarding medications and treatment antiviral medications may be prescribed in some cases over the counter remedies like calamine lotion can help relieve itching तो दबा के बारे में देख लेते हैं दबा और उपचार के संबंद में doctor की सला का पालन करें जो भी आपके doctor ने बताया है ठीक उनको follow करें कुछ मामनों में antiviral दवाएं निर्धारित की जा सकती है ठीक calamine lotion सबसे अच्छा lotion माना जाता है इसको क्या होता है इसको लगाने से जो है वेक्तिक में जो itching होती है उससे काफी उसको अराम मिल जाती है clear है नेक्ट क्या है सीक मेडिकल एडवाईस ठीक है सीक मैडिकल एडवाईस के मतलब क्या चिक से लाल है ठीक आपके जो डॉक्टर ने उनसे मेडिकल एडवाईस लेनी चाहिए ठीक in case of chickenpox तो सबसे first हमार लिखा है if you or anyone else in the household has not had a chickenpox before and has not been vaccinated consider contacting a health care provider they may recommend vaccination or other preventive measures ठेक है यानि की कहने का मतलब क्या है जिसको कभी आस्ता chickenpox नहीं हुआ हो या उसनो कोई भी वैक्सिन नहीं लिया हो ठीक है वैक्सिनेशन नहीं लिए हो तो ऐसे पैसिन को जो है डॉक्टर से सलह लेनी चाहिए और डॉक्टर जो है हमें उचित सिफारिश देता है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना राइट अगला क्या है लिमिट काउटक्ट लिमिट काउंटेक्ट से मतलब क्या है एक दूससे से जो संपर्थ हम करतों कम से कम नहीं दूस्विज्वर्ण deix ', इंसका मतलब यह है ठीक को नहीं है तो मिनिमाइस काउंटैट बेटूइन dei geld काउसेंट अनि पी काम करें जिन है चिकन पॉक्स से गंभी जटलताओं का खत्रा अधिक है जैसे कि गर्वती मैलाई हो गए हमारी ठीक नावजात सिसू हो गए बुजर्ग व्यक्ति हैं या ऐसे व्यक्ति जिनकी प्रत्रेश्चा प्रणाली यानि की इम्यून सिस्टम कमजोर है राइट आसे करता हूं कि टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है और टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके जुरूबत विदिया आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के शार्थ में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें तो तब तक के लि